दुनिया में सबसे भारी चीज़ खाली जेब होती है, चलना मुश्किल हो जाता है लोगों की बातों की वज़े से अपना मकसद मत भूलो, एक बादिया जखो, कुटों के भूकने से फकीरों की रिक्स कमी नहीं होती तीन चीज़े इनसान को अल्ला से दूर करती है, अपने गुनाओं को भूल जाना, नमबर दो अपने आमाल को ज़्यादा समझना, नमबर तीन अपने आपको सबसे बहतर समझना मनजीले हमीशा उनहीं को मिलती है, जो मनजीलों को तलाश करते है, जो दिल के सच्छे होते है, वो अक्सर अखेले होते है कभी किसी को दूख मत दो क्योंके माफी मांग लेने पर भी दील में दर्द बाकी रहता है जिस तरह दिवार में से कील निकलने पर सुराग बाकी रहता है रिष्टों की खुबसूरती एक दूसरों की बात को बरदाश करने में है बे एब इनसान तलाश करोंगे तो अखेले रह जाओंगे हर शक्स का गम उसकी हिम्मत के मताबिक होता है जो आदमी दूसरे लोगों के एब की तलाश में रहता है अल्ला ताला उसके एब जाहिर कर देता है जो श्वर्क तुम्हारी खáमोशी से तुम्हारी तकलिफ का अंदाजा ना कर सके उसके सामने जुबान से इजार करना से लभजों को जाया करना है हजजड अली ने फरमाया हमीचे चोटी चोटी खुशियों का इस्तिक्बाल किया करो क्योंकि उन्ही के पीचे महबतों का सहलाब होता है हजद अली ने फर्माया दोस्तों की गलती रेट पर लिखो ताके पानी से मिटा दे और दोस्त के ऐसाथ फत्तर पर लिखो ताके कोई से ना मिटा सके हज़र्द अली रजियों ताला हमने ने फरमाया दोस्ती और महबत उन से करो जो निवहना जानते हो नफरत उन से करो जो बुलाना जानते हो और गुसा उन पर करो जो मनाना जानते हो